हे गाइस, देखो इस वीडियो में कुछ चुनिंदा इन्फॉर्मेशन दूंगा, वो भी जल्दी जल्दी, ताकि आप लोगों तक पहुंच जाइए खबर। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं राकेश झुनझुनवाला से। देखो, राकेश झुनझुनवाला जब भी किसी स्टॉक में इन्वेस्ट करते हैं तो पक्का मैं आपको बता दूं कि इनके पीछे का जो फिलॉसफी होता है ना वो अलग टाइप का होता है। हम जो रिसर्च करते हैं वो अलग टाइप से करते हैं और वो जो करते हैं वो अलग टाइप से करते हैं। राकेश झुनझुनवाला के पास केवल नॉलेज नहीं, एक्सपीरियंस भी है। नॉलेज के साथ साथ एक्सपीरियंस होना भी चाहिए। अगर आपके पास नॉलेज है ना तो अगर उसको आप इंप्लीमेंट करने जाओगे ना तो भी आप बहुत ज़्यादा मिस्टेक करोगे पक्का। तो एक्सपीरियंस ज़रूरी होता है। राकेश झुनझुनवाला का फेवरेट स्टॉक आप बोल सकते हो। मुझे अभी भी याद है, हंड्रेड परसेंट याद है, कोविड नाइन्टीन के टाइप में, आ, उस, उस टाइम में जब पूरा बाजार गिर चुका था तो ये स्टॉक सोलह रुपये पे आ चुका था और राकेश झुनझुनवाला ने इस स्टॉक को शायद नाइन्टी या एटी रुपीज़ में खरीद रखा था। इसी के आजू बाजू स्टॉक गिरता गया, गिरता गया, गिरता गया, लेकिन राकेश झुनझुनवाला कहाँ हार मानने वाले हैं भाई। इसी कंपनी को तीन बार उन्होंने खरीदा, तीन बार सोलह रुपये में भी खरीदा था उन्होंने। और हालांकि सारा अपडेट एक बार भी दिया था, स्टॉक एक्सचेंज से खबर आई थी। और उसके बाद देखो आज ये फिर से दोबारा जो एनएससी का, NCC का जो स्टॉक है ना वो आज बहुत नीचे गिरा हुआ है और इसका जो हाई है ना वो दो सौ रुपये से भी ज़्यादा है और केवल फिफ्टी सिक्स रुपीज़ में मिल रहा है। अब लोग बोलेंगे ये स्टॉक क्यों बता रहे हो, रीज़न बताऊंगा। देखो NCC ना बहुत सारे सेक्टर में काम करती है, बहुत सारे सेक्टर में, इंफ्रास्ट्रक्चर की दुनिया में मतलब बहुत आगे जा रही है कंपनी। जैसे कि बिल्डिंग हो गया, रोड हो गया, वाटर सप्लाई हो गया, इन्वायरमेंट प्रोजेक्ट हो गया, माइनिंग हो गया, पावर हो गया, ट्रांसमिशन हो गया, लाइन हो गया, ये सारी चीज़ों में, रेलवे हो गया, ब्रिज हो गया, ये सारी चीज़ों में कंपनी काम करती है। मतलब बहुत ज़्यादा, मतलब बिल्ड, मतलब हाउस के लिए भी काम करती है, बिल्डिंग हाउस, रोड के लिए काम करती है, वाटर इन्वायरमेंट के लिए काम करती है, इलेक्ट्रिकल हो गया, मतलब इरिगेशन हो गया, मतलब माइनिंग, रेलवे, अदर्स, बहुत सारी चीज़ें हो गया। हर चीज़ के लिए कंपनी काम करती है। और कंपनी के पास जो ऑर्डर है ना भाई, ऑर्डर बुक देखोगे तो eighteen thousand nine hundred forty three crore. और टोटल जो पहले यहाँ पर ऑर्डर बताया जा रहा था, पहले जो ये देख सकते हो thirty seven thousand nine hundred eleven crore financial year two thousand twenty one में आपको बताया जा रहा भाई इतना बड़ा ऑर्डर है कंपनी के पास, यहाँ पर देख सकते हो। और मतलब ऑर्डर बुक कहाँ कहाँ से आया है वो आपको बताया जा रहा है, देख लीजिए। मतलब बिल्डिंग के लिए 55% हो गया, वाटर सप्लाई इन्वायरमेंट रेलवे के लिए 18% हो गया, माइनिंग के लिए सिक्स परसेंट हो गया। आप सब कुछ यहाँ पर देख सकते हो, ये सारे जगह से। और बहुत अच्छी कंपनी है। वो कंपनी का मार्केट कैप केवल 3544 करोड़ है। यहाँ से अगर दो क-, आ, कंपनी दुगना भी हो गया तो मैं आपको बोलूँगा इस कंपनी का मार्केट कैप सेवन थाउजेंड करोड़ भी हो गया या फिर टेन थाउजेंड करोड़ भी हो गया तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं रहेगी, नॉर्मल रहेगी। लेकिन एक और खबर आ गई यहाँ पर जिसके कारण मुझे ये वीडियो आप लोगों तक पहुँचाना पड़ गया। हाँ, ये खबर आ गई, प्रमोटर्स होल्डिंग है यहाँ पर ओनली 22%। इनमें से इन्होंने 14.8% प्लेज भी कर रखा है, लेकिन प्रमोटर्स ने अपनी हिस्सेदारी बढ़ा दी 2.31%।
और इन्होंने थोड़ा बहुत अपना प्लेज भी घटाया है। अब लोग बोलेंगे सर कि प्रमोटर्स के पास तो हिस्सेदारी कुछ है ही नहीं और ऊपर से प्लेज है इनके पास। तो देखो इंफ्रास्ट्रक्चर वाली कंपनियों का काम करने का तरीका अलग होता है। अगर किसी ने बोला भाई ये ब्रिज बना दो, अब ब्रिज बनाने के बाद इनको पैसे मिलते हैं भाई, तो ब्रिज बनाने के लिए पहले पैसे चाहिए ना, तो ये लोग पहले लोन लेते हैं। लोन लेने के बाद पहले अपना काम पूरा करते हैं कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू, उसके बाद इनको पेमेंट होता है। वो भी जब पेमेंट होता ना तो आ, मतलब तीन तीन महीने पे होता है, एक बार तीन महीने पे, कभी कभी छः महीने भी हो जाते हैं इनको पेमेंट आने में, तो ऐसा होता है। तो इस वजह से इनको डेट लेके अपना काम आगे करना पड़ता है। एल एन टी की बात कर लेते हैं, लार्सन एंड टुब्रो की बात कर लेते हैं, तो उनको पास भी बहुत बड़ा डेट है। ऊपर से देखो जेफरीज ने कुछ बोला है, इसने बहुत सारे स्टॉक को डाउनग्रेड कर दिया गया है, वो भी आईटी सेक्टर के स्टॉक को। कौन से कौन से स्टॉक हैं यहाँ पर जानेंगे। यहाँ पर आईटी सेक्टर के कुछ कुछ स्टॉक हैं। जेफरी ने देखो जो डाउनग्रेड कर दिया वो स्टॉक का नाम यहाँ पर आपको बताया जाएगा। ये क्यों किया गया है, इनके अर्निंग की वजह से, प्राइस टू अर्निंग रेशियो की वजह से, क्योंकि थोड़े महंगे भी हैं और इनको थोड़ा बहुत अभी गिरना भी है। तो यहाँ पर देख सकते हो Jefferies has downgraded H C L technology, Tech Mahindra and यहाँ पर बताया गया है टू होल्ड रिकमेंडेशन, इनको होल्ड करना मतलब ख़रीदना नहीं है। और साथ साथ में यहाँ पर देख सकते हो, और साथ साथ बताया जा रहा है ब्रोकरेज हैज़ कट रेटिंग, तो उन्होंने कुछ रेटिंग कट किया है विप्रो के ऊपर, लार्सन एंड टुब्रो के ऊपर, माइंडट्री हो गया, कोफोर्ज हो गया, इनके ऊपर भी मतलब इन्होंने थोड़ा बहुत, और उसके साथ साथ इन्फोसिस को इन्होंने थोड़ा बहुत सपोर्ट किया है। हाँ, इनको लगता है, यहाँ देख सकते हो brokerage has maintain Infosys as its top pick, तो इनका टॉप पिक आईटी सेक्टर में इन्फोसिस है। इनको लगता है कि इन्फोसिस काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर सकता है। 1700, 1800 के बाजू में ये मतलब जो है टारगेट प्राइस आपको बताया जा रहा है, यहाँ पर देख सकते हो। टीसीएस इन्होंने बोला कि भाई टीसीएस बेस्ट स्टॉक है लॉन्ग टर्म के लिए, शॉर्ट टर्म के लिए आप चाहें जैसे भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं चलेगा। अगले हफ्ते में कौन से कौन से ऐसे स्टॉक हैं जो धमाका करके दिखा सकते हैं, क्योंकि उनका रिजल्ट आने वाला है और रिजल्ट के दम पे वो मार्केट को एक साइड खींच के भी लेके जा सकते हैं। अगर रिजल्ट अच्छा हुआ, पिछली बार रिजल्ट अच्छे नहीं थे इस वजह से भी मार्केट भी गिर रहा था, तो रिजल्ट सीजन है तो हो सकता है कि मार्केट को ये लोग संभाल लें। H D F C bank, H C L, Mindtree और थ्री टाटा कंपनी आपको बताया जा रहा। तो ये सारे के अगर रिजल्ट अच्छे परफॉर्म करते हैं तो बाजार को ऊपर लेके जाएगा। अब देखो मैं आपको बता दूँ, H D F C bank का रिजल्ट अच्छा आएगा तो पूरे बैंकिंग सेक्टर अच्छा परफॉर्म करेंगे, और जब पूरे बैंकिंग सेक्टर अच्छा परफॉर्म करेंगे तो बैंक निफ्टी भी ऊपर जाएगा। लॉजिक समझ में आ गया आप लोगों को, क्योंकि H D F C bank का वेटेज सबसे ज़्यादा है निफ्टी में, इस वजह से। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।